चलिए फिर आज बनाते हैं कुछ ऐसा नाश्ता जो कि हेल्दी भी है और साथ ही साथ आप इसको मॉर्निंग में, इवनिंग में कभी भी इस नाश्ते को बना के तैयार कर सकते हो। बहुत कम टाइम में बन के तैयार हो जाता है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी बनता है और उसके साथ हम बनाने वाले एक स्पेशल चटनी जो कि इसके साथ में बहुत सही जाता है। तो आप भी इसे ज़रूर से ट्राई करना हेल्दी और टेस्टी ब्रेकफास्ट को। तो वीडियो को अब मैं स्टार्ट करती हूँ विदाउट एनी डिले। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आप भीगे हुए चावल का यूज़ करना। आप रात भर भिगो कर रख सकते हो या फिर आप इसको आठ से दस घंटे के लिए आप भिगो कर रख दीजिए। तो इस तरीके से चावल को देखिए आठ से दस घंटा हो गया है। उसके बाद एक ग्राइंडिंग जार लेना है, उसके अंदर चावल को डाल देना है। दो कलछी के आसपास ये चावल था और एक कप के हिसाब से मतलब जितना चावल है उसका वन थर्ड आपको लेना है सूजी या फिर आप वन फोर्थ सूजी का ले यूज़ कर लीजिए। उसके बाद दही लेना है। भी दही कितना है, जितना चावल है उसका आपको वन थर्ड के आसपास दही का यूज़ करना है एंड उसका एक अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लेना है जो कि एकदम बारीक सा पेस्ट होना चाहिए, जिससे कि वीडियो में आप उसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हो कुछ इस तरीके से। बहुत ज़्यादा बारीक होना चाहिए, बिल, बिल्कुल भी ऐसे दरदरा या फिर हाथ में लगे ऐसा नहीं होना चाहिए। तो पेस्ट तैयार हो गया। अब आप इसको एक बाउल के अंदर ट्रांसफ़र कर लीजिए। अब थोड़ा सा ही आपको पानी भी डाल देना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। और उसके बाद आप यहाँ पर नमक डाल दीजिए टेस्ट के हिसाब से, थोड़ा सा शक्कर डालना है और अच्छी तरीके से पानी को और ये सारी चीज़ों को आपको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। एंड ये हो गया अच्छी तरीके से मिक्स। और हम इसको देंगे एक अच्छा वाला तड़का। तड़के के लिए एक से दो चम्मच के आसपास आपको तेल लेना है। अब तेल को बस अच्छी तरीके से गर्म करने के बाद आप इसके अंदर डाल दीजिए मस्टर्ड सीड्स, राई, जीरा और अदरक और साथ में हरी मिर्ची को कट करके बस डाल के मिक्स करना है और वो तड़के को आपको इसके अंदर ट्रांसफ़र कर देना है। अब ट्रांसफ़र करने के बाद बस अच्छी तरीके से मिक्स करना। लास्ट में डालना ये है इनो। इनो एक चम्मच से थोड़ा सा कम लेना है और थोड़ा सा ही एक चम्मच के आसपास पानी लेके बस अच्छी तरीके से इसको आपको मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आपको फटाफट प्रोसेस करना है। जिस भी बर्तन में आप इसे बना रहे हो तो आप उसके अंदर अच्छी तरीके से ऑयल का यूज़ करिए, नहीं तो निकलने में प्रॉब्लम होगा। तो यहाँ पर आप प्लेट का भी यूज़ कर सकते हो, किसी भी स्टील के प्लेट का। तो ये आपको इसमें ट्रांसफ़र करके लास्ट में थोड़ा सा यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर मैं ऊपर से डाल रही हूँ फॉर गार्निशिंग। एंड उसके बाद देखिए कढ़ाई के अंदर आपको इसको पानी रखना है, स्टैंड रख के कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए उबलने देना है। दूसरी ओर चटनी के लिए देखिए आपको भुना हुआ चना लेना है, धनिया की पत्ती, बहुत थोड़ा सा आपको पुदीना लेना है या फिर स्किप कर दीजिए। उसके बाद मिर्ची, लहसुन और अदरक और साथ ही साथ दो से तीन चम्मच आपको दही लेना है, नमक डाल दीजिए।
ब्लैक सॉल्ट जो होता है ना, आपको वो भी डालना है और उसके बाद जीरा का पाउडर डालना है भुना हुआ या फिर कच्चा जीरा का पाउडर। उसके बाद आपको लास्ट में यहाँ पर पानी डालना है। और यहाँ पर देखिए मुझे बेसिकली जो थोड़ा सा शक्कर इसके अंदर मीठा और तीखा वाला फ्लेवर पसंद है, आपको पसंद है तो डालिए या फिर आप स्किप कर दीजिए। थोड़ा सा पानी डाल के आपको उसको पेस्ट तैयार कर लेना है और हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी वाली चटनी भी तैयार हो गई है। अभी नेक्स्ट स्टेप हम देख लेंगे कि हमारा dhokla हुआ है या नहीं। तो अभी इसको ऑलमोस्ट 20 मिनट हो गया है मीडियम फ्लेम पे एंड यहाँ पर मैं इसको खोल के देख रही हूँ एंड यस, यहाँ पर ये ऑलमोस्ट रेडी हुआ है कि नहीं, इसके लिए आप एक चम्मच ले लीजिए। इस तरीके से आप इसके अंदर देखोगे कि अगर ये बहुत अच्छी तरीके से क्लीन आ रहा है मतलब वो रेडी हो गया। आपको इसको गर्मा गर्म कट नहीं करना है, आपको एटलीस्ट आप थोड़ा सा इसको ठंडा हो जाने दीजिए, उसके बाद आप इसको कट कर सकते हो। अभी आपको जैसा भी शेप देना आप उस तरीके से इसको कट कर लीजिए। मैं इसको बेसिकली चौकन शेप में कट कर रही हूँ इस तरीके से। और अगर आपने अच्छी तरीके से ऑयल लगाए हो ना तो बहुत ईजिली ये निकल जाता है, प्रॉब्लम नहीं होती है। जैसे कि ये बहुत अच्छी तरीके से निकल जा रहा है। अभी प्लेट में इसको मैं सर्व कर दूंगी जो हमारी ग्रीन चटनी है उसके साथ में। और इसको आप गर्मा गर्म खाइए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। And you can see that कि कितना ज़्यादा ये सॉफ्ट स्पॉन्जी बन के तैयार हुआ है। अगर आपने गाइस अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप भी कर लो, बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लेना, जिससे आपको वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। वीडियो कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताना और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो वीडियोस की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।